नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका। आज का जो टॉपिक है वो है जीव विज्ञान, जो आपकी SSC, JSSC, BPSC, BSSC, JPSC, UPSC, PCS जैसे RAILWAY जैसे बैंकिंग जैसे परीक्षाओं में बहुत ही इम्पोर्टेंट होता है। इससे प्रश्न पूछे जाते हैं और आप देख सकते हैं कि सारे सवाल परीक्षा में पूछे गए सवाल है। UPSC आईएएस प्रीलिम्स में पूछा गया सवाल है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं वीडियो को और देखते हैं। हम लोग इसमें 20 सवाल पूरा देखेंगे। तो पहला सवाल है कि एपिफाइट्स वे पौधे हैं जो अन्य पौधों पर निर्भर है। तो एपिफाइट्स कौन सा पौधा है जो दूसरे पौधों पर निर्भर है? तो आप देख सकते हैं इसमें इसका आंसर क्या हो जाएगा? इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी, आंतरिक अवलंब के लिए, आंतरिक अवलंब के लिए। चलिए नेक्स्ट सवाल आप देख सकते हैं। इसको थोड़ा मैं साइड कर देता हूँ, इसका, इसको साइड कर देता हूँ, इसको हटा देता हूँ। हम्म, हट नहीं रहा, हाँ हट गया। चलिए इसको ले आता हूँ। दूसरा है जंतु विज्ञान यानी जूलॉजी अध्ययन करता है, किसका अध्ययन करता है? तो देखिए जंतु विज्ञान जूलॉजी किसका अध्ययन करता है? तो ऑप्शन है केवल जीवित जानवरों का, केवल जीवित वनस्पति का, जीवित व मृत जानवर दोनों का। उसके बाद एक ऑप्शन है जीवित व मृत वनस्पति दोनों का। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा आपका option C, option C, option C. चलिए नेक्स्ट सवाल, नेक्स्ट है कि पेलियो वनस्पति के अंतर्गत अध्ययन करते हैं। पेलियो वनस्पति के अंतर्गत अध्ययन करते हैं तो किसका अध्ययन करते हैं? तो देखिए इसका राइट आंसर हो जाएगा इनमें से कोई नहीं। ठीक है, पेलियो बॉटनी के अंतर्गत किसका अध्ययन करते हैं? इनमें से कोई नहीं। दूसरा, शुष्क जलवायु के लिए भली भांति अनुकूलित पेड़ पौधों को कहते हैं, क्या कहते हैं? तो मरुद्भिद कहते हैं, मरुद्भिद कहते हैं। चलिए आगे बढ़ते हैं। अगला सवाल, जैविक जगत में होने वाले कार्य, गुण व पद्धति के अध्ययन के इस ज्ञान को मशीनी जगत में उपयोग करने को, ठीक है, आगे बढ़ते हैं, क्या कहते हैं? तो देखिए इसका राइट आंसर, ये देखिए ये सवाल जो है SSC CGL एग्जाम में पूछा गया सवाल है। तो इसका राइट आंसर है बायोनिक्स। क्या है? बायोनिक्स। अगला है विटीकल्चर जाना जाता है, ये भी देखिए OPSC C A C A P F exam में पूछा गया था। देखिए विटीकल्चर क्या है? तो देखिए विटीकल्चर जो है ये आपका अंगूर के उत्पादन से संबंधित होता है। सात नंबर देख सकते हैं, विज्ञान की वह शाखा जिसमें आनुवांशिक यानी जेनेटिक अभियांत्रिकी के द्वारा मानव प्रजाति में सुधार लाया जाता है, तो इसको जानी जाती है तो उथेनिक्स के नाम से या उजेनिक्स के नाम से या एथनोलॉजी के नाम से, किसके नाम से जानी जाती है? तो देखिए इसका राइट आंसर है आपका ऑप्शन बी, उजेनिक्स के नाम से। चलिए आगे बढ़ते हैं।
अगला सवाल है आपका कि कीटों के वैज्ञानिक अध्ययन को क्या कहते हैं? कीटों के वैज्ञानिक अध्ययन को क्या कहते हैं? तो इचथियोलॉजी, एंटोमोलॉजी, पैरासिटोलॉजी या मैकेकोलॉजी। तो देखिए इसका राइट आंसर जो हो जाएगा ऑप्शन बी हो जाएगा एंटोमोलॉजी। चलिए आगे बढ़ते हैं। हर्पेटोलॉजी में अध्ययन किया जाता है। हर्पेटोलॉजी में किसका अध्ययन किया जाता है? एक मिनट, थोड़ा सा आगे हो गया। हर्पेटोलॉजी में किसका अध्ययन किया जाता है? ऑप्शन है सरीसृपों का, उभयचरों का, सरीसृप और उभयचर दोनों का या पक्षियों का। तो देखिए इसका हो जाएगा आपका ऑप्शन सी, सरीसृप और उभयचर दोनों का। चलिए आगे बढ़ते हैं। जंतु विज्ञान की उस शाखा को क्या कहते हैं जिसमें प्राणी मात्र के व्यवहार का अध्ययन किया जाता है? तो देखिए इसका राइट आंसर होगा आपका ऑप्शन है जीव पारिस्थितिकी, सामाजिक अध्ययन, पारिस्थितिकी, मानव शास्त्र। तो आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए, जीव पारिस्थितिकी। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं। जीव विज्ञान का नाम दिया गया, किसने दिया जीव विज्ञान का नाम? तो देखिए इसका राइट आंसर है आपका ऑप्शन है अरस्तु, लेमार्क, डार्विन, लीनियस। तो जीव विज्ञान का नाम दिया है ऑप्शन बी लेमार्क ने। जीवों की उत्पत्ति का आधुनिक विचारधारा प्रस्तुत किया, तो आपका ऑप्शन क्या है? एक मिनट, इसको थोड़ा बड़ा कर लेने से बढ़िया रहेगा। आपका ऑप्शन है मिलर, डार्विन, खोराना, ओपेरिन। तो राइट आंसर होगा ऑप्शन डी ओपेरिन। चलिए, वृद्धावस्था एवं काल प्रभावन के विषय में ज्ञान प्राप्त करने की विधा को क्या कहते हैं? आपका ऑप्शन है अंकोलॉजी, जेरेंटोलॉजी, टेरेटोलॉजी, ऑर्निथोलॉजी। तो देखिए इसको क्या कहते हैं? तो इसका ये देखिए M P P S C pre exam में पूछा गया था, तो इसका राइट आंसर, एक मिनट कहाँ चले गए, यहाँ पर इसका राइट आंसर है ऑप्शन बी जेरेंटोलॉजी। चलिए अगला है कीट संवर्धन क्या है? तो कीट संवर्धन पूछा गया है, ये सवाल पूछा गया आपका छत्तीसगढ़ पीएससी में। तो कीट संवर्धन क्या है? तो कीटों की वृद्धि करने का विज्ञान, या जंतुओं के अध्ययन करने का विज्ञान, या फिर मछलियों के अध्ययन करने का विज्ञान, या कीटों को मारने का विज्ञान। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए, कीटों की वृद्धि करने का विज्ञान। चलिए आगे बढ़ते हैं। जीवों के निम्नलिखित प्रकारों पर विचार कीजिए। जीवों के निम्नलिखित प्रकारों पर विचार कीजिए। चमगादड़, मधुमक्खी, पक्षी उपयुक्त में से कौन से, कौन सा या से परागणकारी है? तो केवल एक और दो, या केवल दो, या केवल एक और तीन, या केवल एक दो तीन। तो उसका राइट आंसर ऑप्शन डी हो जाएगा। चलिए निम्नलिखित जंतुओं पर विचार कीजिए। निम्नलिखित जंतुओं पर विचार करना, समुद्री गाय, समुद्री घोड़ा, समुद्री सिंह, उपयुक्त में से कौन सा स्तनधारी है? तो स्तनधारी केवल एक और तीन है।
एक और तीन, समुद्री गाय और समुद्री सिंह, ये स्तनधारी है। चलिए निम्नलिखित पर विचार कीजिए। चमगादड़, भालू, कृंतक यानी रोडेंट उपयुक्त में से किस प्रकार के जंतु में शीत निष्क्रियता की परिघटना का प्रेक्षण किया जाता है? तो आपका ऑप्शन केवल एक और दो, केवल दो, केवल एक दो और तीन, या फिर शीत निष्क्रियता जो है उपयुक्त में से किसी भी, किसी में भी नहीं प्रेक्षित की जा सकती है। तो उसका राइट आंसर क्या होगा? इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी, एक दो तीन। चलिए निम्नलिखित कथनों पर विचार करना है। फीताकृमि उभयलिंगी है, गोलकृमि के अलग अलग लिंग होते हैं, फाइलेरिया सूत्रकृमि होता है, गिनी कृमि एनालिड, इनमें से कौन से हैं? तो राइट आंसर हो जाएगा, एक मिनट गड़बड़ हो जाता है। राइट आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन एक, एक और दो। गोलकृमि के अलग अलग लिंग होते हैं और फीताकृमि उभयलिंगी होते हैं। चलिए भारत में पाए जाने वाले स्तनधारी ड्यूगोंग के संदर्भ में निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही है? यह एक शाकाहारी समुद्री जानवर है। ये देखिए ये एग्जाम में पूछा गया है, SSC C H S L exam में पूछा गया है। यह भारत के सब पूरे समुद्र तट के साथ साथ पाया जाता है, या फिर इसे वन्य जीव संरक्षण अधिनियम उन्नीस सौ बहत्तर की अनुसूची के अधीन विधिक संरक्षण दिया गया। नीचे दिए गए कोड का प्रयोग कर सही उत्तर दीजिए। तो देखिए इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी, एक और तीन। एक में क्या किया, एक शाकाहारी समुद्री जानवर है, और तीन में इसे वन्य जीव अधिनियम उन्नीस सौ बहत्तर की अनुसूची एक के अधीन विधिक संरक्षण दिया गया है। चलिए आगे बढ़ते हैं। निम्नलिखित में से कौन सा एक भारत का राष्ट्रीय जल प्राणी है? भारत का राष्ट्रीय जल प्राणी है, झारखंड PCS में पूछा गया सवाल है, झारखंड जी के में भी पूछा जा सकता है इसको। तो देखिए ये जो है खारे पानी का मगर, ऑलिव रिडले टर्टल या गंगा की डॉल्फिन या घड़ियाल। तो भारत का राष्ट्रीय जल प्राणी है गंगा की डॉल्फिन। तो दोस्तों ये सवाल बहुत ही इंपॉर्टेंट होते हैं, परीक्षा में पूछे जाते हैं। एक सवाल आपके लिए कि निम्नलिखित में से कौन सा एक जीव अन्य तीन जीवों के वर्ग का नहीं है? और आप देख सकते हैं केकड़ा, बरोथी, बिच्छू, मकड़ी। आंसर कमेंट जरूर कीजिएगा। मैं जान रहा हूँ कि आंसर इसमें दिया हुआ है, लेकिन कमेंट आप जरूर कीजिएगा। तो फिर मिलता है अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।